हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Exam Master चैनल में। इस वीडियो में बात करेंगे क्रिया। जी हाँ, क्रिया, क्रिया की पहचान, क्रिया की परिभाषा, क्रिया के भेद। जी हाँ, इस वीडियो में पूरी तरह से लास्ट तक एकदम स्पष्ट हो जाएगा क्रिया क्या है, इसके कितने भेद हैं, सारे भेदों की विस्तार से चर्चा टॉपिक वाइज चल रही है सीटेट और लिखित परीक्षा के लिए। तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे जो क्वेश्चन आते हैं वो अगर आप इसे समझ गए तो हिंदी भाषा के अंतर्गत ये बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट है। तो चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, जिससे आपको हमारे आने वाले वीडियोस मिलते रहें टॉपिक वाइज। और चलिए शुरू करते हैं क्रिया की पहचान से। और इस वीडियो के अंत में मैं आपको बताऊंगा आप हमारे स्पेशल ग्रुप सीटेट और रिटर्न से कैसे जुड़ सकते हैं। तो इसकी अगर मैं परिभाषा की बात करूं तो क्रिया वो है जिससे किसी कार्य के होने या किसी कार्य के करने का बोध हो, उसे ही क्रिया कहते हैं। जी हाँ, कोई ऐसी चीज आपके जीवन में या आपकी सामने घटनाएं ऐसी जिनसे किसी कार्य के होने या करने का बोध होता हो, कार्य मतलब जो किया जाता है उसे ही क्रिया कहते हैं। उदाहरण में आप देख सकते हैं जैसे लिखना, रोना, पढ़ना, खाना। जी हाँ, इन शब्दों में क्रिया में मूल धातु में ना शब्द, जी हाँ, ना शब्द जोड़ा गया है। जैसे लिख में ना, यानी लिख आपकी क्रिया है और इसमें ना जोड़ करके इसे धातु रूप बना दिया गया है। ठीक है, लिखना, पढ़ में ना जोड़ करके पढ़ना, रो में ना जोड़ करके रोना, तो ये होता है क्रिया। और इसके उदाहरण बात करें अगर हम क्रिया के भेद की, तो कर्म के आधार पर, जी हाँ, यहां पर कर्म के आधार पर क्रिया के दो भेद हैं, एक सकर्मक और अकर्मक। आप देख सकते हैं यहां पर पहला है सकर्मक, जी हाँ, फर्स्ट है सकर्मक और सेकंड है अकर्मक। तो सकर्मक में अगर हम बात करें कि जिन वाक्यों में कार्य प्रयुक्त हो, जी हाँ, जो आपका कार्य किया जाता है, अगर जिन वाक्यों में वो प्रयुक्त है कि आप क्या कर रहे हैं, जैसे रीना खाना खाती है, ये उदाहरण है आपके सामने, आप देख सकते हैं रीना खाना खाती है, तो इसमें जो है रीना क्या कर रही है, क्रिया है खाने की, लेकिन यहाँ पर कार्य प्रयुक्त है कि वह खाना खा रही है। ठीक है, इस क्रिया का प्रभाव उसके कर्म पर पड़ रहा है, तो ये जो है सकर्मक क्रिया होगी। कई बार लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि सकर्मक क्रिया क्या है, अकर्मक क्रिया क्या है। तो सीधे जान लीजिए कि सकर्मक क्रिया में कर्म जो है प्रयुक्त होता है, यानी जो कार्य किया जा रहा है वो कार्य मौजूद होता है। जैसे यहाँ पर खाना खाना, जैसे स्कूल जाना, ठीक है, गाना गाना, इसमें भी एक कर्मक और द्विकर्मक क्रिया होती है। एक कर्मक क्रिया में एक कर्म होता है, द्विकर्मक क्रिया में दो कर्म होता है। ठीक है, ये नोट्स मैं स्पेशल ग्रुप में डाल दूंगा, आप लोग इसे वहां से डाउनलोड कर सकते हैं व्हाट्सएप के स्पेशल ग्रुप में। और मैं वीडियो के अंत में आपको बता दूंगा आप स्पेशल ग्रुप में कैसे जुड़ सकते हैं, अपना व्हाट्सएप नंबर वगैरह सब कुछ बता दूंगा। तो सकर्मक क्रिया वो होती है, ध्यान दें, कि जिसमें आपका जो कार्य है वो मौजूद रहता है। ठीक है, यानी क्रिया है खाने की और कार्य है खाना। खाना खा रही है तो यहाँ पर कार्य मौजूद है। और इसी तरह अगर हम बात करें अकर्मक क्रिया की, जी हाँ आप देख सकते हैं इसमें कर्म नहीं होता है, ठीक है। अकर्मक क्रिया में कर्म नहीं होता है, इसलिए इसे अकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे प्रधानमंत्री हवाई जहाज से आ रहे हैं, इस वाक्य में कर्म नहीं है, अतः आ रहे हैं क्रियाएं जो है ये अकर्मक क्रिया है, ठीक है। जैसे वह जा रहा है, वो कहाँ जा रहा है, क्या जा रहा है, या खा रहा है, पढ़ रहा है, यहाँ पर कर्म नहीं है, ठीक है। जा रहा है, आ रहा है, खा रहा है, गा रहा है, तो कर्म नहीं है, ये अकर्मक क्रिया है, ठीक है। मतलब सकर्मक मतलब जिसमें कर्म मौजूद हो, अकर्मक मतलब जिसमें कर्म मौजूद ना हो। कर्ता क्रिया कर्म मैं आपको पिछले वीडियो में बता चुका हूं। अब अगर हम प्रयोग की दृष्टि से देखें तो इसके छह भेद होते हैं क्रिया के। सामान्य क्रिया, संयुक्त क्रिया, नाम धातु क्रिया, प्रेरणार्थक क्रिया, पूर्वकालिक क्रिया और अपूर्ण क्रिया। सामान्य क्रिया अगर मैं आपको समझाऊं कि यहाँ पर क्रिया का बिल्कुल साधारण प्रयोग होता है, एकदम सिंपल। जैसे मैं आया, वो गया, उसने खाया, यहाँ गया, वहां गया, ये किया, वो किया, आया और गया, ये सामान्य क्रियाएं हैं। संयुक्त क्रिया की अगर मैं बात करूं कि जिन वाक्यों में दो से अधिक क्रियाओं का प्रयोग हो उन्हें संयुक्त क्रिया कहते हैं। जी हाँ, दो से अधिक क्रियाएं। जैसे आप उदाहरण देख लें, वह पढ़ते पढ़ते सो गया, चोर पुलिस से डर कर भाग गया, ठीक है। इन वाक्यों में दो दो क्रियाओं का प्रयोग है, अतः ये संयुक्त क्रियाएं हैं। नाम धातु क्रिया की अगर हम बात करें जो कि तीसरा है, इस प्रकार की क्रिया में संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण पद क्रिया से बने होते हैं। जैसे इठलाना, मुस्कुराना, हथियाना, अपनाना इत्यादि जो है नाम धातु हैं, इन्हें ही नाम धातु कहते हैं। प्रेरणार्थक क्रिया की अगर हम बात करें तो इस प्रकार के वाक्यों में कर्ता जो है प्रेरणार्थक क्रिया, कर्ता अपना कार्य स्वयं ना करके दूसरों को करने की प्रेरणा देता है। जैसे सीता रसोइये से खाना बनवाती है, यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रेरणार्थक क्रिया। इसमें कर्ता अपना कार्य स्वयं ना करके दूसरों को कार्य करने की प्रेरणा देता है। जैसे सीता रसोइया से खाना बनवाती है, मजदूरों से कार्य करवाना, ये जो है प्रेरणार्थक क्रिया है। प्रेरक क्रिया इसके आगे आती है। प्रेरक क्रिया में क्या होता है, इस क्रिया में दो दो कर्ता होते हैं। जैसे शिखा मोनिका से रोटी बनवाती है, जी हाँ, यहाँ पर दो कर्ता हैं, शिखा और मोनिका, ठीक है। तो यहाँ पर दो कर्ता होते हैं तो वहां पर प्रेरक क्रिया होती है। और अंतिम है आपका पूर्वकालिक क्रिया। जी हाँ, ये क्रियाएं पूर्व काल में संपन्न हो चुकी होती हैं। यूपी टेट में इससे क्वेश्चन भी आया था पूर्वकालिक क्रिया का, आप लोगों ने देखा होगा 2017 के पेपर में। तो इस तरह से पूर्वकालिक क्रिया से भी क्वेश्चन आ जाता है और क्रियाओं के पार्ट से भी क्वेश्चन आ जाते हैं परीक्षा में, तो आपको ये पता होना चाहिए।
ये क्रियाएं पूर्व काल में संपन्न हो चुकी होती हैं, मतलब पहले ही संपन्न हो गई होती हैं ये क्रिया। जैसे वह नहा धोकर बाजार गए, यानी उसने नहा भी नहा धोकर के मतलब ये हो चुका, यानी बाजार जाने से पहले नहाने धोने की क्रिया हो गई। तुम खा पी कर बाहर गए, यानी बाहर जाने से पहले तुमने खाया और पिया, यानी क्रिया तुम्हारी जो है वो पूर्वकालिक है। यही होता है क्रिया, ठीक है। तो आशा करता हूँ क्रिया के इस वीडियो में आपको क्रिया समझ में आ गया होगा। तो इसका नोट्स जो है आपको मिल जाएगा व्हाट्सएप के स्पेशल ग्रुप में। चलिए मैं आपको बता दे रहा हूँ कि आप स्पेशल ग्रुप में कैसे जुड़ सकते हैं। जी हाँ, बहुत ही आसान है इसमें जुड़ना। आप हमारा नंबर नोट कर लें, nine four five two two six seven four nine two. जी हाँ, आप इसे नंबर व्हाट्सएप को जो नोट कर लें और इस पर मैसेज कर दें अपना नाम लिख करके। अगर आपको सीटेट या रिटर्न, रिटर्न मतलब जो यूपी प्राथमिक परीक्षा होने वाली अड़सठ हजार पाँच सौ, इसके लिए अगर आप तैयारी करना चाहते हैं और टॉपिक वाइज नोट्स पाना चाहते हैं तो रियली गाइज मैसेज करें। हमारे पास आपको जो है देने के लिए एक्सपर्ट द्वारा बेहतरीन कोचिंग के नोट्स आपको मिल जाएंगे। घर बैठे आपको कहीं कोचिंग जाने की ज़रूरत नहीं है, आप आराम से उन्हें पढ़ सकते हैं कैसे भी करके और आराम से तैयारी कर सकते हैं घर बैठे एनी टाइम जब आप चाहें। रात में 10 से 11 स्पेशल ग्रुप में डिस्कशन भी होता है। इसका एक अन्य लाभ है कि आपके मन में कोई क्वेश्चन है आप ग्रुप में पूछ सकते हैं। आप जैसे ही लड़के वहां पर 80-90 लड़के ऐड हैं तो आप आपस में ग्रुप डिस्कशन करके स्टडी कर सकते हैं। कोई आपका कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर हो रहा है या कोई आपका पोर्शन कमजोर है तो उस पर भी बात कर सकते हैं। आपको सिर्फ हमारे स्पेशल ग्रुप में आना है। इसके लिए पाँच सौ रुपये फीस है। ये कैसे जमा करनी है आपको वीडियो में नहीं बता सकते, आप व्हाट्सएप पर मैसेज करेंगे, आपको रिप्लाई में मैसेज आ जाएगा, अकाउंट नंबर और कैसे फीस सबमिट करनी है। और आप इस कोचिंग या स्पेशल क्लास या ऑनलाइन क्लास, आप इसे जो कहना चाहें कह सकते हैं, इसका हिस्सा बन सकते हैं। तो गाइज there ना करें, जुड़ें हमारे स्पेशल ग्रुप से, क्योंकि समय बहुत कम है, तैयारी बहुत ज़्यादा करनी है। छोटी सी फीस सबमिट करें और स्पेशल ग्रुप के मेंबर बन जाएं। और ये नोट्स दोस्तों स्पेशल ग्रुप में आज डाल दिया जाएगा तब तक के लिए। और जो अगला वीडियो आएगा वो आएगा आपका क्रिया विशेषण पर, तो तैयार रहें, अब अगले पार्ट में क्रिया विशेषण की बात करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आप सभी का दिन शुभ हो। Thank you so much.